टाइगार नागे स्वराव जोकी साॕ्थ की सूपर स्टार रभी तेजा की आने वाले फिल्म है जिसको हिंदी में रिलीज्ट करने में कापी समस्या यह आ रही थी पर इस समस्या को दूर कर दिया राजा मौली सभाब ने तो चलिए जानते हैं कैसे राजा मौली बने रभी देखिए सबसे पहले आपको बता दू राजा मॉली और अभी तेजा की दोस्ती के बारे में अपने अक्षी कुमार की फिल्म रावडी डाठोड देखियोगी जो कि असल में रिमेक थी रभी तेजा की फिल्म विक्रा मुडो की जिसे डारेक्ट एसेस राजा मॉली नहीं किय था जो कि हीट रही और फिर बार में इसे टीवी पर हिंदी में डब करके प्रतिघाट की नाम से रिलीज किया गया था अगर आप इस फिल्म को देख लेंगे तो अब अक्षी कुमार की परफॉमस को ही भूल जाओगे अब देखिए राभी तेजा के फिल्म टाइगर समानी कठा करते थे वह सब गरीबों बाट देते थे इसलिए अपने लोगों के लिए भगवान थे लेकिन अफसोस इनका इंकाउंटर हो गया था देखिए फिल्म के टाइम्लेंड होने वाले नाइंटी सेवेंटी के आसपास अब देखिए क्या हो रहा है फिल्म तो पहले काफी ज्यादा मुस्किल होता है इसलिए काफी सार प्रोड्यूस और डायरेक्टर बजते अपने फिल्मों के हिंदी करने से वह क्या करते हैं तमील में तेलीकों में करनाटका में केल्डा में रिलीच किया और राइट से हिंदी ओले डिस्ट्रिवीटर को बेश दिया लो बॉली डाले इसी चीज का बेश सबरिस इंदी जार करते हैं कोई अपनी मुवी बनी बनाई दे दे अब हिंदी में रिलीच करके खुब पैसा चापे और यही चीज हो रहा है रभी तेजा के साथ इनके फिल्म के राइट के पीछे जोन अबरायम को प्रोडक्शन आले पी इंडियन फिल्म इंडेश्ट्रीम की इजद करती है चाहे बॉलिड हो या साउथ और अब यह कोलाबरेट करने वाले हैं रभी तेजा के साथ देखिए अच्छी फिल्में बनती हैं रिलीच भी होती है और चली भी जाती है उसको सबसे बड़ा एक्जामपल एक कमल हसन की बिक्रम फिल्म एक अदम जबर्दस फिल्म थी मगर नौर्थ मुतना मार्केटिन नहीं होई कोई विक्रम का कोई हवा नहीं हुआ इंटरनेट पर क्या हुआ हिंदी में टोटली फ्लॉप हो गई लेकन अब यह गलती नहीं करने वाले हैं रभी तेजा इसलिए मनत ले रहे बड़ी फिल्म होने वाली है इसलोग कोई भी गलती नहीं करना चाह रहें बाकिया अब कमेंट करके बताओ आप कितने एक्साइडेड टाइगर नागेस और राओ के लिए अपनी राइक कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ में सी और अबडेट के लिए चैनल को सब्सक् आप